दोस्तों नमस्कार, और आप देख रहे हैं News Bucket. News Bucket में आपका स्वागत है। 3.0 की सरकार बन चुकी है, मोदी सरकार बन चुकी है। व्यापारी समाज कितना खुश है, कितना नाराज़ है, क्योंकि पहले भी जीएसटी और तमाम चीज़ों को लेकर व्यापारी लगातार विरोध भी करते आए हैं। हमारे साथ हैं व्यापार मंडल के अध्यक्ष अजीत सिंह बग्गा, और इनसे बात करेंगे कि वर्तमान सरकार यानी मोदी सरकार से कितने खुश हैं, क्योंकि जिस तरीके से काशी की जनता ने जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जीत दिलाई। ये बताइए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए हैं, क्या आस रखे हैं, व्यापारियों को कितनी सुविधा मिलने वाली है?
देखिए, प्रधानमंत्री जी जीते, ये बहुत खुशी की बात सबके लिए है, पर व्यापारियों को पहले भी दिक्कत थी, पर व्यापारियों ने माननीय मोदी जी के और योगी जी के जिस तरह देश में विकास हुआ, रोड बनी या वंदे भारत चली या कॉरिडोर बना, अयोध्या जी में राम जी की प्रतिष्ठा, प्राण प्रतिष्ठा हुई, या तरह तरह के विकास जो हुए और राष्ट्र में जो देश का नाम हुआ, हिंदुस्तान का नाम सबसे ऊपर हुआ, इन सब चीज़ों को देखते हुए इस बार भी व्यापारियों ने माननीय प्रधानमंत्री जी को वोट दे के जिताया। पर जो व्यापारियों की दिक्कतें हैं, अगर ये उनको दूर करेंगे तो जो थोड़ी थोड़ी मनों में लोगों के नाराज़गी है और लोगों के, वो दूर हो जाएगी। तो व्यापारी ये चाहते हैं कि भ्रष्टाचार पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, महंगाई कम हो और जो जीएसटी खाने के सामानों पे लगी हुई है वो ख़त्म होनी चाहिए और साथ में जीएसटी की दरें कम होनी चाहिए। इसके साथ साथ व्यापारियों को जो लोन दिया जा रहा है और जो लोन बैंकों में बाकी है जिनका, उसको बिना ब्याज के किस्तों में ख़त्म करा दिया जाए, ताकि जो व्यापारी परेशान है, 2014 के बाद जितने मकान बिके या जितने खाते एनपीए हुए, ये रिकॉर्ड तोड़ हुए और जो सरकार की योजनाएं हैं ये लोगों को मिल नहीं पा रही हैं। लोअर क्लास और अपर क्लास तो आपसे खुश है, पर मिडिल क्लास आपसे नाराज़ है। पर व्यापारियों ने इस बार भी आपको ही वोट दे के और आप ही को चाहते हैं कि आप प्रधानमंत्री रहें, क्योंकि आपसे उनको उम्मीदें हैं और आपने विकास किया, आपने लोगों को सम्मान दिलवाया है, महिलाओं को सम्मान दिलवाया, पूरा गुंडा राज ख़त्म कर दिया और व्यापार भी आगे से बढ़ा, पर जो व्यापार और थे वो नहीं बढ़ पाए, जिसकी वजह से भी दिक्कतें आई। यहाँ जो दुकानें तोड़ दी गई, मकान तोड़ दिए गए, उनको दोबारा प्रतिस्थापित नहीं किया गया, जबकि सुप्रीम कोर्ट का ये नियम है कि पहले बसाएंगे तब उजाड़ेंगे। और तरह तरह के लोगों को, कईयों को मुआवजा नहीं मिला। और लोग जो पचास साल से जिस मकान दुकान में थे, अगर वो आपकी ज़मीन भी थी तो वो रोजी रोटी चला रहे थे, रह रहे थे, तो उनको बसाना चाहिए था। और इस बार देखा जाए तो आपके साथ त्रिकोणात्मक तरीके से लोगों ने धोखा किया, चाहे वो किसी वर्ग की बात ले लीजिए, चाहे आपकी पार्टी के लोगों की बात ले लीजिए, चाहे आप प्रशासनिक ले लीजिए, कहीं ना कहीं आपके साथ गड़बड़ी हुई और उस गड़बड़ी का नतीजा आपको भुगतना पड़ा, जिसका कि लोगों को मलाल है। पर उसके बावजूद भी लोगों ने आपको वोट दिया और आपको जिताया। तो इसलिए हम लोग ये चाहते हैं कि व्यापारियों की जो समस्याएं हैं उनको दूर किया जाए और व्यापारियों के साथ आपकी बैठक हो। आज तक व्यापारियों के साथ कोई भी प्रधानमंत्री जी की या मुख्यमंत्री जी की बैठक नहीं हुई है। कई बार हम लोगों ने व्यापारिक समस्याओं पर सम्मेलन रखने की बात की, चर्चा की बात की, पर अभी तक कोई समय नहीं मिल पाया। तो अगर आपका ध्यान इन सब सारी चीज़ों पे जाएगा, अच्छे लोगों की आप राय लेंगे, अच्छे लोगों के आप सलाह लेंगे और सही माने में क्या दिक्कतें हैं ये आप तक पहुँचें, वो पहुँचाने वाले लोगों को आपसे दूर रखा जाता है। और जो नहीं पहुँच पहुँचानी चाहिए बातें, केवल जुमले और आपको चाटुकारिता करके गलत रिपोर्टें दी जा रही हैं। सही रिपोर्ट के लिए सही लोगों से आपको बात करनी पड़ेगी और समय देना पड़ेगा, ताकि आप आगे आने वाले समय में यह सरकार का जो विजन है दो हज़ार सैंतालीस वो पूरा हो सके। अगर इस पर ध्यान नहीं गया तो आगे भी नुकसान हो सकता है।
लेकिन जिस तरीके से आप नुकसान की बातें जो बता रहे हैं, लेकिन व्यापारी जिस तरीके से बनारस के खास करते हैं, छोटी छो, छोटे तबके के हैं जो ठेला खुमची लगाते हैं, उनको आए दिन समस्याओं से झेलना पड़ रहा है। उसके लिए सरकार कोई नया नियम या नया कोई योजना क्यों नहीं ला रही है?
मैंने यही बात कही ना कि सरकार के पास सही रिपोर्ट नहीं जा रही है। जब तक मेरे देश के मुखिया के पास, प्रदेश के मुखिया के पास ग्राउंड लेवल की रिपोर्ट नहीं जाएगी ईमानदारी से, तब तक ये समस्याएं बनी रहेंगी। चाहे वो ठेले वाले की हो, चाहे पटरी वाले की हो, गोमती वालों की हो, कुटीर उद्यमी हो, कुटीर व्यापारी हो, मिडिल क्लास हो, सबकी समस्या बनी रहेगी। ये एक अलग बात है कि लोग राष्ट्र के नाम पर, देश के नाम पर, मोदी और योगी जी के नाम पर वोट दिया जा रहा है, लेकिन आदमी पेट पे लात बर्दाश्त नहीं कर सकता है, पीठ पे लात बर्दाश्त कर सकता है। तो अब पेट पे लात लोगों के लग रही है मिडिल क्लास के। तो और कोई भी नियम सरकार अगर बनाती है तो उसको देश की जनता के हिसाब से बनाना चाहिए। अगर कपड़ा बनता है तो आदमी के शरीर के हिसाब से बनता है, सर कपड़े के हिसाब से शरीर नहीं बनता है।
तो ग्राउंड लेवल पर आए, इनकी योजनाएं तो इतनी है कि लोग अगर उन योजनाओं का लाभ उठाएं तो बम बम हो जाएं, पर वो योजनाएं लोगों तक पहुंच नहीं रही हैं, वो ग्राउंड लेवल तक जानी चाहिए, जिसके लिए आपको सही तरीके से, जबकि आपके पास इतना अमला है, नीचे की कमेटी ऊपर की कमेटी सब है, पर उसके बावजूद सही लोगों को इसका लाभ नहीं मिल रहा है। कहीं ना कहीं तानाशाही भी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर आपका तानाशाही नहीं होता तो आज आप बताइए प्रधानमंत्री जी इतने कम वोट से क्यों पाते? क्यों? तो आपको ये मंथन करना पड़ेगा कि आपके साथ कौन लोग हैं, और फिर आप पुराने लोगों को पूछ नहीं रहे हैं, नए लोगों को वॉशिंग मशीन में धोते जा रहे हैं। तो वॉशिंग मशीन में धोते रहेंगे तो वो धुलते तो रहेंगे, पर आपकी नाराज़गी बढ़ती जाएगी। तो इसके लिए हम अनुरोध करेंगे कि हम लोग व्यापारी चाहते हैं कि आजीवन मोदी जी और योगी जी की सरकार रहे, पर इस पर मंथन होना चाहिए।
ठीक है। तो व्यापार मंडल अध्यक्ष अजीत सिंह बग्गा ने बहुत सारी बातों पर इन्होंने प्रकाश डाला है। विशेष इंटरव्यू कर रहे थे तो हमारे साथ बने रहिए News Bucket के साथ। हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें।